Hello everyone, welcome to our channel Lata Shikshan Sansthan. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी झारखण्ड मैप के बारे में, यानी कि स्थापना वर्ष के बाद वर्ष 2001 में झारखंड में कुल कितने डिस्ट्रिक्ट थे और वर्तमान में झारखंड में कुल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट से अलग होके कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट बने, कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट कौन-कौन से राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करती है, इन सब चीज़ के बारे में पूरी डिस्कस करेंगे। साथ ही हम डिस्कस करेंगे, समझेंगे मैप के माध्यम से झारखंड में कुल कितने डिवीज़न है, यानी कि कुल कितने प्रमंडल है और कौन से प्रमंडल में कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं। इन सभी चीज़ों को मैप के माध्यम से समझने की प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरह की झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास, इम्पोर्टेंट क्लास आपको हमेशा मिलते रहे। जैसा कि आप सबको पता होगा कि Jharkhand J S S C, J S S C C G L की वैकेंसी आ चुकी है, नोटिफिकेशन आ चुकी है, पंद्रह जनवरी से फॉर्म भी अप्लाई होगी। तो अभी से ही सभी को तैयारी करना शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि समय ज़्यादा नहीं मिलता है और अगर पहले से तैयारी अच्छी रहेगी तो एग्ज़ाम के टाइम केवल रिवीजन करने से ही हो जाता है। तो अगर आप झारखंड की स्पेशल तैयारी करना चाहते हैं, झारखंड से झारखंड जीके जीएस से फोर्टी मार्क्स के फोर्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स के होंगे। फोर्टी क्वेश्चन मायने रखता है, आपका मेरिट बनाने में आपको सहयोग करेगा। तो अगर आप झारखंड की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़िए, चैनल के साथ जुड़ करके तैयारी करें ताकि आपको हमारे क्लास का लाभ मिल सके। हमारे चैनल के माध्यम से बिल्कुल फ्री में स्पेशल झारखंड की तैयारी करवाई जाती है। और अब हम इस मैप का क्लास लेने के बाद, मैप को समझने के बाद एक शेड्यूल में, एक कंटिन्यू में क्लास लेंगे और अच्छी तरह से तरीके से कोशिश करेंगे हम जितना ज़्यादा अच्छा से हो सके तैयारी करवाएं, अच्छा कंटेंट दें, जो सिलेबस में है सिलेबस के अकॉर्डिंग हम कंप्लीट करने की, कोर्स कंप्लीट करने की प्रयास करेंगे, जिसमें कि आपको किसी तरह की कोई फ़ी नहीं लगेगी, बिल्कुल फ्री रहेगी। बस आपको सब्सक्राइब करके रखना है, जैसे ही हम क्लास अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो अब समझने की प्रयास करते हैं मैप को। वर्ष 2001 में और वर्ष 2021 में क्या अंतर है मैप में, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि जब झारखंड राज्य बना बिहार राज्य से अलग होकर, उस समय झारखंड में कुल 18 जिले थे।
उस समय 18 जिले थे, लेकिन वर्तमान में कुल 24 जिले हैं। तो कौन कौन जिले से अलग होकर कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट बने, सबसे पहले जान लेते हैं उस समय के डिस्ट्रिक्ट को। गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, गोड्डा, साहिबगंज, पाकुड़, दुमका, धनबाद, बोकारो, रांची, लोहरदगा, गुमला, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम। यानी कि ये सभी 18 डिस्ट्रिक्ट जो है झारखंड राज्य बनने के बाद का है। यानी कि झारखंड राज्य बना उस समय का, यानी कि 2001 ईस्वी में झारखंड में कुल, झारखंड के कुल 18 जिले थे और वर्तमान में 24 जिले हैं। डिस्ट्रिक्ट को जानने से पहले हम थोड़ा सा ये भी डिस्कस करेंगे कि झारखंड राज्य कौन कौन से स्टेट के साथ अपनी सीमा बनाती है। तो झारखंड राज्य ये है north, south, east, west. North में झारखंड के बिहार राज्य है, साउथ में ओडिशा, ईस्ट में वेस्ट बंगाल, वेस्ट में छत्तीसगढ़ और नॉर्थ वेस्ट में यूपी है। यानी कि झारखंड कुल पांच राज्यों से अपनी सीमा बनाती है। आसानी से ट्रिक के माध्यम से भी आप या, याद कर सकते हैं कि झारखंड पांच राज्यों के साथ अपनी सीमा बनाती है और झारखंड में कुल पांच डिवीजन भी है, पांच प्रमंडल भी है। तो ये तो हम लोग देख लिए कि झारखंड राज्य जो है पांच राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री बनाती है। अब देखेंगे कौन से डिस्ट्रिक्ट कौन से राज्य के साथ अपनी सीमा साझा करती है। सबसे पहले नॉर्थ में जान लेते हैं। ये है आपका नॉर्थ पोजीशन जो कि बिहार राज्य के साथ बाउंड्री बनाती है। यानी कि 2001 में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट बनाती थी, अभी हम लोग वर्तमान के नहीं देख रहे हैं, देख रहे हैं हम लोग 2001 में। तो गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा, साहेबगंज, यानी कि 10 डिस्ट्रिक्ट जो है उस समय बिहार राज्य के साथ अपनी बाउंड्री बनाती थी, उस समय 10 डिस्ट्रिक्ट बनाती थी। और आज भी जो है झारखंड में कुल 10 डिस्ट्रिक्ट जो है बिहार राज्य के साथ अपनी बाउंड्री बनाती है। अब देखते हैं साउथ में। साउथ में क्या है आपका, तो ओडिशा डिस्ट्रिक्ट, ओडिशा राज्य स्टेट है। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट उस समय ओडिशा के साथ अपनी बाउंड्री बनाती थी, तो एक हो गया गुमला, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, यानी कि तीन डिस्ट्रिक्ट ओडिशा राज्य के साथ बाउंड्री बनाती थी। कब? वर्ष 2001 ईस्वी में। यहाँ आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि यहाँ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वर्ष 2001 की, न कि 2021 की।
अब ईस्ट में, ईस्ट में आपका है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल के साथ बाउंड्री बनाने वाली झारखंड की डिस्ट्रिक्ट साहेबगंज, पाकुड़, दुमका, धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, रांची, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम। यानी कि इतने डिस्ट्रिक्ट जो है वेस्ट बंगाल के साथ अपनी सीमा बनाती थी, अपनी बाउंड्री बनाती थी वर्ष 2001 में। अब वेस्ट में देखते हैं। वेस्ट में गुमला, पलामू, गढ़वा, ये तीन डिस्ट्रिक्ट जो है उस समय 2001 में छत्तीसगढ़ के साथ अपना सीमा बनाती थी। अब हम लोग देखे हैं जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है यूपी। यूपी के साथ अपनी बाउंड्री बनाने वाला झारखंड का एकमात्र डिस्ट्रिक्ट है वो है गढ़वा डिस्ट्रिक्ट। और ये भी खासियत है गढ़वा डिस्ट्रिक्ट की, गढ़वा डिस्ट्रिक्ट तीन राज्यों के साथ अपनी सीमा बनाती है। नॉर्थ वेस्ट में यूपी के साथ, नॉर्थ में बिहार के साथ और वेस्ट में छत्तीसगढ़ के साथ, यानी कि तीन डिस्ट्रिक्ट के, तीन स्टेट के साथ अपनी बाउंड्री बनाती है। I hope आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम डिस्कस करेंगे, समझने की प्रयास करेंगे कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट से कौन-कौन सा डिस्ट्रिक्ट अलग होकर बना और वर्तमान में झारखंड में कुल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं। ये तो आपको पता ही है कि वर्तमान में 24 डिस्ट्रिक्ट हैं, लेकिन कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना इस चीज़ को हम लोग समझने की प्रयास करेंगे। सबसे पहले यहाँ देखेंगे गढ़वा, तो गढ़वा जैसा था वैसे ही है। पलामू, पलामू यहाँ आपको दिख रहा होगा कि बहुत ज़्यादा बड़ा दिख रहा है, लेकिन यहाँ पलामू आपको छोटा नज़र आ रहा है। ये क्या है? ये आपका पलामू डिस्ट्रिक्ट है। और उस समय का पलामू देखिए, ये है उस समय का पलामू जो कि बहुत बड़ा है। तो पलामू से कौन सा डिस्ट्रिक्ट अलग होके बना? पलामू डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर आपका लातेहार बना। यहाँ हम सर्कल करेंगे जो नया बना है, यानी कि लातेहार डिस्ट्रिक्ट बना है। ये है आपका लातेहार। चतरा, चतरा जैसा था वैसे ही है। अब हजारीबाग, हजारीबाग यहाँ आपको दिख रहा होगा कि ये है आपका हजारीबाग जो कि बहुत ही बड़ा है, यानी कि दो राज्यों के साथ उस समय सीमा बनाती थी, इधर बिहार के साथ भी और इधर वेस्ट बंगाल के साथ भी। अब देखते हैं हजारीबाग से अलग होकर कौन सा जिला बना। हजारीबाग से अलग होकर रामगढ़ जिला बना। ये है आपका रामगढ़, जिसको हम कर रहे हैं, बाउंड्री बना रहे हैं, वो है आपका रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो कि हजारीबाग से अलग होकर बना। और अभी वर्तमान में रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल के साथ सीमा बनाती है और हजारीबाग इधर बिहार के साथ।
उसके बाद चतरा हो गया, कोडरमा जैसा था वैसा ही है, गिरिडीह, गिरिडीह भी वैसा ही है, देवघर भी वैसा ही है। देवघर के बाद आता है आपका दुमका। ये आप देख सकते हैं कि झारखंड की उप राजधानी है दुमका, उस समय बहुत बड़ा था और वर्तमान में आपको छोटा नजर आ रहा होगा। ये है आपका दुमका। तो दुमका से कौन सा डिस्ट्रिक्ट अलग होके बना? दुमका से अलग होकर बना जामताड़ा डिस्ट्रिक्ट। ये है आपका जामताड़ा, जो कि दुमका से अलग होके बना। उसके बाद गोड्डा, गोड्डा जैसा था वैसा ही है, साहेबगंज भी वैसे ही है, पाकुड़ भी वैसे ही है। दुमका तो हमने देख लिया, धनबाद भी वैसे ही है, बोकारो भी सेम है। अब देखते हैं रांची डिस्ट्रिक्ट। तो रांची डिस्ट्रिक्ट यहाँ आपको बहुत बड़ा नज़र आ रहा होगा, जो कि हमारे राज्य की राजधानी है। और रांची डिस्ट्रिक्ट से अलग करके यहाँ एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट खूंटी को बनाया गया। ये है आपका खूंटी डिस्ट्रिक्ट, जो कि रांची डिस्ट्रिक्ट से अलग होके बना। उसके बाद आपका पश्चिमी सिंहभूम। पश्चिमी सिंहभूम भी आपको यहाँ बहुत बड़ा नज़र आ रहा होगा। और पश्चिमी सिंहभूम से अलग करके बनाया गया सरायकेला खरसावां को, जो कि वेस्ट बंगाल के साथ अपनी सीमा बनाती है। और पूर्वी सिंहभूम जो है वो सेम है, जैसा था वैसे ही है। ये है आपका पूर्वी सिंहभूम। अब इधर हम लोग देखते हैं गुमला। तो गुमला भी आपको बहुत बड़ा नज़र आ रहा होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब गुमला डिस्ट्रिक्ट से कौन सा डिस्ट्रिक्ट अलग हुआ? तो ये आपको नीचे दिख रहा होगा छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के साथ सीमा बनाता हुआ डिस्ट्रिक्ट सिमडेगा। सिमडेगा डिस्ट्रिक्ट को गुमला डिस्ट्रिक्ट से अलग करके बनाया गया। तो ये भी हम लोगों ने समझ लिया कि कौन से डिस्ट्रिक्ट से कौन से डिस्ट्रिक्ट को अलग करके बनाया गया। यानी कि उस समय 18 डिस्ट्रिक्ट थे, वर्तमान में 24 डिस्ट्रिक्ट है। तो 6 डिस्ट्रिक्ट अलग करके नए डिस्ट्रिक्ट बनाए गए। कौन कौन से? लातेहार, रामगढ़, जामताड़ा, खूंटी, सरायकेला खरसावां, सिमडेगा। यानी कि ये 6 डिस्ट्रिक्ट जो है बाद में बने। I hope आपको इतना तक समझ में आ गया होगा और आगे हम लोग फिर समझने की प्रयास करेंगे झारखंड के डिवीज़न के बारे में। ये है झारखंड के डिवीज़न, डिवीजन्स ऑफ झारखंड। यानी झारखंड में कुल 5 प्रमंडल हैं। जैसा कि अभी हमने तुरंत बताया कि ट्रिक के माध्यम से भी हम याद रख सकते हैं कि झारखंड 5 राज्यों के साथ सीमा बनाती है और झारखंड में कुल कितने डिवीज़न हैं, तो 5 डिवीज़न है। कौन कौन से हैं? Palamu, north Chota Nagpur division, Santhal Pargana division, south Chota Nagpur division और कोल्हान डिवीज़न। अब देखेंगे कौन से डिवीज़न में कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं। तो ये है आपका पलामू डिवीज़न। सबसे पहले पलामू डिवीज़न को देख लेते हैं।
पलामू डिवीज़न में कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं? गढ़वा, पलामू, लातेहार, यानी कि तीन डिस्ट्रिक्ट जो है पलामू डिवीज़न के अंतर्गत आता है। मैप के माध्यम से हम समझने के प्रयास करेंगे। मैप अगर हम अच्छे से समझ जाते हैं तो हमें कहीं कोई कठिनाई नहीं होगी, चाहे हम झारखंड की हिस्ट्री पढ़े, ज्योग्राफी पढ़े, झारखंड के करंट अफेयर्स पढ़े, किसी भी चीज़ में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखेंगे नॉर्थ छोटा नागपुर के बारे में। नॉर्थ छोटा नागपुर यानी उत्तरी छोटा नागपुर परमंडल, इसमें कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं? तो चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, धनबाद, बोकारो, रामगढ़। काउंट कर लेते हैं कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं। One two three four five six seven, यानी कि सेवन डिस्ट्रिक्ट जो है नॉर्थ छोटा नागपुर के अंतर्गत आता है। अब देखते हैं साउथ छोटा नागपुर। ये है आपका ग्रीन कलर का जो दिख रहा है, यही है साउथ छोटा नागपुर, दक्षिणी छोटा नागपुर परमंडल। इसमें कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं? तो लोहरदगा, रांची, गुमला, खूंटी, सिमडेगा, यानी कि पांच district. One two three four five, five district जो है साउथ छोटा नागपुर के अंतर्गत आता है। अब ये है स्काई कलर में जो आपको दिख रहा है, ये है आपका कोल्हान डिवीजन यानी कि कोल्हान परमंडल। कोल्हान परमंडल में तीन ही डिस्ट्रिक्ट आते हैं, वेस्ट सिंहभूम, ईस्ट सिंहभूम और सरायकेला खरसावां। कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं? तो तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं। अब हम लोग देखेंगे लास्ट में संथाल परगना डिवीजन, यानी कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है, सबसे अधिक संथाल लोग निवास करते हैं, संथाल जनजाति के लोग संथाल परगना में ही निवास करते हैं। संथाल परगना में कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं? देवघर, दुमका, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, जामताड़ा, यानी कि छः district. One two one two three four five six, छः डिस्ट्रिक्ट जो है संथाल परगना के अंतर्गत आता है। यानी संथाल परगना डिवीज़न के अंडर में कितने डिस्ट्रिक्ट है? छः डिस्ट्रिक्ट है। तो इस मैप के माध्यम से डिवीज़न को भी समझ गए, डिवीज़न के साथ साथ डिस्ट्रिक्ट को भी जान लिए कि कौन से डिवीज़न में कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। मैप समझने में कोई कठिनाई हुई होगी तो आप कमेंट कर सकते हैं, और कैसा लगा क्लास मैप के माध्यम से कमेंट करके बताइएगा। और साथ ही अगर चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरह की झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास, इम्पोर्टेंट क्लास आपको हमेशा मिलते रहे।
और अगर क्लास हेल्पफुल लगे, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी हमारी क्लास का लाभ मिल सके। हमने तो स्टार्टिंग में ही बताया कि jssccgl की वैकेंसी आ चुकी है और फिर से एक बार रिपीट कर देती हूँ, सीजीएल की वैकेंसी आ चुकी है और उसमें 40 क्वेश्चन जो है झारखंड से रिलेटेड रहेगा, झारखंड जीके जीएस का रहेगा। तो झारखंड 40 क्वेश्चन रहेगा तो ये मायने रखता है, आपको मेरिट बनाने में सहायता करेगा अगर झारखंड आपका स्ट्रांग रहा तो। तो अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़कर करना चाहते हैं तो फ्री में कर सकते हैं, किसी तरह की कोई फ़ी नहीं ली जाएगी और एक शेड्यूल में आपको क्लास मिलेगी। झारखंड का जो भी सिलेबस में दिया गया है सीजीएल में, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, करंट अफेयर्स, जो चीज़, जो भी चीज़ रहेगा वो आपको एक ही शेड्यूल में मिलेगा, जिससे आपको आसानी से तैयारी करने में आसानी होगी, ज़्यादा कठिनाई नहीं होगी, आसानी से तैयारी कर सकते हैं। तो आज के लिए यहीं तक रखते हैं। जो पहले से जुड़े हुए हैं उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए इतना ही है, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।